Hello guys, welcome to our YouTube channel study with aim. आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आई हूँ। तो देखिए, आपके आगामी उत्तराखंड पुलिस के एग्ज़ाम के रिगार्डिंग आज मैं आप सभी के लिए most important one liner questions लेके आई हूँ और ये क्वेश्चंस आपके अदर उत्तराखंड एग्ज़ाम के लिए भी इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो आप सभी लोग हमारी इस सीरीज़ में स्टार्टिंग से लेकर एंड तक बने रहें। तो चलिए आज के सीरीज़ को हम स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुँच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। अराउंड 6.7 के यहाँ पे ग्रुप मेंबर्स हो चुके हैं। सुबह 10 बजे और शाम 8 बजे यहाँ पे क्विज का आयोजन भी कराया जाता है। इसके अलावा अदर important updates पीडीएफ्स यहीं पे शेयर की जाती हैं। लिंक आपको उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बढ़ते हैं आज की वीडियो की ओर। इस सीरीज का पहला क्वेश्चन है, कुमाऊं में हिंदू मुस्लिम एकता प्रणेता के रूप में कौन प्रसिद्ध हैं? तो देखिए, काफ़ी महत्वपूर्ण ये क्वेश्चन है। कुमाऊं में हिंदू मुस्लिम एकता प्रणेता के रूप में प्रसिद्ध हैं बद्रीदत्त पांडे। अगला क्वेश्चन है, गुजरात के धरासाणा नामक स्थान के नमक डिपो पर धरना देने वाले उत्तराखंड के एकमात्र स्वयंसेवक कौन थे? तो देखिए, गुजरात के धरासाणा नामक स्थान के नमक डिपो पर धरना देने वाले उत्तराखंड के एकमात्र स्वयंसेवक थे ज्योतिराम कांडपाल। अगला क्वेश्चन है, चकराता जो कि देहरादून में स्थित है, तो चकराता में प्रतिवर्ष अप्रैल माह के नवरात्रों में किस वीर शहीद की स्मृति में मेले का आयोजन किया जाता है? तो देखिए, चकराता में प्रतिवर्ष अप्रैल माह के नवरात्रों में किस वीर शहीद की स्मृति में, अमर शहीद वीर केशी चंद की स्मृति में मेले का आयोजन किया जाता है। और देखिए, अमर शहीद वीर केशी चंद को ब्रिटिशों के विरुद्ध षड्यंत्र करने के आरोप में 3 मई 1945 को फांसी दे दी गई थी। अगला क्वेश्चन है, कुमाऊं परिषद को कांग्रेस में किस वर्ष सम्मिलित किया गया? तो कुमाऊं परिषद को कांग्रेस में सम्मिलित कर दिया गया था वर्ष 1926 में। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 1922 में देहरादून से अभय नामक साप्ताहिक राष्ट्रीय पत्रिका का प्रकाशन किसने प्रारंभ किया? तो देखिए, अभय नामक जो साप्ताहिक राष्ट्रीय पत्रिका थी इसका प्रकाशन देहरादून से होता था। वर्ष 1922 से इसका प्रारंभ हुआ और किसके द्वारा? स्वामी विचारानंद सरस्वती के द्वारा इसका प्रारंभ किया गया। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 1822 ईस्वी में किस अंग्रेज कमिश्नर ने उत्तराखंड में खच्चर सेना विकसित करने के प्रयास किए थे? तो कमिश्नर ट्रेल ने उत्तराखंड में खच्चर सेना विकसित करने के प्रयास किए थे किस वर्ष? वर्ष 1822 में। अगला क्वेश्चन है, पंडित विधा दत्त उनियाल किस कार्य से संबंधित हैं? तो देखिए पंडित विधा दत्त उनियाल जो है ये कृषि कार्य से संबंधित हैं। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में मिशन अंत्योदय सर्वेक्षण किससे संबंधित है? उत्तराखंड में मिशन अंत्योदय सर्वेक्षण ये ग्राम पंचायतों के संपूर्ण विकास से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में मुख्यमंत्री हेल्पलाइन 1905 को कब शुरू किया गया था? तो देखिए उत्तराखंड में मुख्यमंत्री हेल्पलाइन 1905 इसको शुरू किया गया था 23 फरवरी 2019 को। अगला क्वेश्चन है, सूर्यधार झील उत्तराखंड के किस जनपद में निर्माणाधीन है? तो देखिए सूर्यधार झील उत्तराखंड के देहरादून जनपद में निर्माणाधीन है। अगला क्वेश्चन है, 1 दिसंबर 2019 को जानकी मंदिर नेपाल में राम विवाह संपन्न किया गया और अयोध्या के अतिरिक्त अन्य किस स्थान से राम बारात निकाली गई थी? तो देखिए 1 दिसंबर 2019 को जानकी देवी मंदिर नेपाल में राम विवाह संपन्न किया गया और अयोध्या के अतिरिक्त अन्य किस स्थान से? देवप्रयाग में स्थित जो रघुनाथ मंदिर है यहाँ से राम की बारात निकाली गई। अगला क्वेश्चन है, हिमालय पुत्र हेमवती नंदन बहुगुणा का जन्म शताब्दी वर्ष था। देखिए हिमालय पुत्र कहा जाता है हेमवती नंदन बहुगुणा को और इनका जन्म शताब्दी वर्ष था वर्ष 2019। हेमवती नंदन बहुगुणा का जन्म वर्ष 1919 को जनपद पौड़ी गढ़वाल के बुधानी गांव में हुआ था। बुधानी गांव में इनका जन्म हुआ था, ये ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 1905 ईस्वी में देहरादून से गढ़वाली नामक समाचार पत्र का प्रकाशन प्रारंभ हुआ और इसे किस वर्ष साप्ताहिक पत्र बनाया गया? तो देखिए आपके एक क्वेश्चन से ही दो क्वेश्चन बन रहे हैं। एक तो आपको पता रहना चाहिए कि देहरादून से गढ़वाली नामक समाचार पत्र का प्रकाशन प्रारंभ हुआ, कब हुआ ये भी आपको पता रहना चाहिए। वर्ष 1905 ईस्वी से इसका प्रकाशन प्रारंभ हुआ और इसे किस वर्ष साप्ताहिक पत्र बनाया गया, ये आपके तीन क्वेश्चन बन गए एक क्वेश्चन से। तो आपका देखिए वर्ष 1913 ईस्वी में जो गढ़वाली नामक समाचार पत्र था इसको साप्ताहिक पत्र बना दिया गया था। अगला क्वेश्चन है, अल्मोड़ा में होम रूल लीग की शाखा को कब स्थापित किया गया? देखिए अल्मोड़ा में होम रूल लीग की शाखा को स्थापित किया गया था वर्ष 1914 में और देहरादून में होम रूल लीग की शाखा को कब स्थापित किया गया था, ये भी आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो वर्ष 1918 ईस्वी में देहरादून में होम रूल लीग की शाखा को स्थापित कर दिया गया था। तो काफ़ी महत्वपूर्ण ये सेशन है आज का आप सभी लोगों के लिए, आप सभी लोग एंड तक बने रहें। आप सभी को ये सेशन पसंद आ रहा है तो लाइक कर लें। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ इस सेशन को। अगला क्वेश्चन देखें, अगला है आपका उत्तराखंड में अंग भंग करने की जो व्यवस्था है वो किन शासकों के द्वारा चलाई गई थी? देखिए, उत्तराखंड में अंग भंग करने की व्यवस्था चलाई गई थी गोरखा शासकों के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, किन नदियों के मध्य गोरखा साम्राज्य विस्तृत था? तो देखिए, मीची तथा काली नदी के मध्य गोरखा साम्राज्य विस्तृत था। अगला क्वेश्चन है, गोरखा शासकों का मुख्य हथियार क्या था? तो देखिए, इनका मुख्य हथियार होता था खुकरी। अगला क्वेश्चन है, किस जाति के लोगों द्वारा गोरखा शासकों के लिए खुकरी बनाने का कार्य किया जाता था? तो किस जाति के ये लोग होते थे? ये होते थे नेवार जाति के लोग। काफी महत्वपूर्ण ये क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, डोटी का गढ़ी नामक नगर किस लिए प्रसिद्ध था? तो देखिए, डोटी का गढ़ी नामक जो नगर था ये खुकरी बनाने के लिए काफी प्रसिद्ध था। अगला क्वेश्चन है, नामगी किस जनजाति के पुरोहित थे? तो भोटिया जनजाति के ये पुरोहित थे नामगी। आपका ये भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको ध्यान में रखें। नामगी किस जनजाति के पुरोहित थे पूछ लिया जाएगा, तो भोटिया जनजाति आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, दोनिया कर किन किन से वसूला जाता था? तो दे, देखिए, दोनिया नामक जो कर होता था ये किससे? पहाड़ी पशुचारकों के द्वारा, पशुचारकों से वसूला जाता था। अगला क्वेश्चन है, वनों के आर्थिक महत्व को समझते हुए टिहरी राज्य ने एक वन संरक्षक के अधीन किस वर्ष वहां पर वन विभाग की स्थापना की थी? तो देखिए, टिहरी में वन विभाग की स्थापना की गई थी वर्ष अठारह सौ पिचासी ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, कुणिंद वंश का सबसे प्रतापी राजा कौन था? तो देखिए, महाराजा अमोघभूति कुणिंद वंश का सबसे प्रतापी शासक था। अगला क्वेश्चन है, कार्तिकेयपुर वंश के किस राजा ने राज्य की सीमाओं का विस्तृत एकीकरण किया था? तो देखिए, ये जो राजा था ये था इष्टगण देव, जिसने राज्य की सीमाओं का विस्तृत एकीकरण किया था। अगला क्वेश्चन है, कानदेव पहाड़ी कहाँ पर स्थित है? देखिए, कानदेव पहाड़ी की अगर हम बात करें तो ये कहाँ पर स्थित है? चंपावत में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, जय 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 देवभूमि लोकगीत के लेखक हैं। तो देखिए, जय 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 देवभूमि जो लेखक है इसके लोकगीत है, इसके लेखक कौन है? स्वर्गीय गोपाल बाबू गोस्वामी। अगला क्वेश्चन देखिएगा, कोसी नदी का उद्गम अल्मोड़ा में स्थित किस पहाड़ी से होता है? तो देखिए, कोसी नदी का उद्गम होता है भरतकोट पहाड़ी से। कोसी नदी भरतकोट पहाड़ी से निकलकर खैरना नैनीताल में प्रवेश करती है। अगला क्वेश्चन है, पैठाणी का राहु मंदिर कहाँ पर स्थित है? देखिए, पैठाणी का जो राहु मंदिर है ये आपके किस ब्लॉक में? थलीसैंण ब्लॉक में स्थित है, जो कि कहाँ पर किस जनपद में पड़ता है? पौड़ी गढ़वाल जनपद में। अगला क्वेश्चन है, Swami Thur the lens of a Sadhu पुस्तक के लेखक कौन है? तो देखिए, Swami through the lens of a Sadhu पुस्तक के लेखक हैं स्वामी सुंदरानंद। अगला क्वेश्चन है, बजहर नामक त्योहार किस जनजाति के लोग मनाते हैं? बजहर त्योहार मनाया जाता है थारू जनजाति के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, लड़ भरवा भोज किस जनजाति का विवाह भोज है? लड़ भरवा भोज ये थारू जनजाति का विवाह भोज है। अगला क्वेश्चन देखें, किस वर्ष नेपाल सरकार ने संगौली की संधि स्वीकार की थी? देखिए, नेपाल सरकार ने संगौली की संधि को स्वीकार किया था 1816 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, गोरखा शासकों ने कुमाऊं पर कितने वर्षों तक शासन किया था? तो गोरखा शासकों ने कुमाऊं पर शासन किया था 25 वर्षों तक। अगला क्वेश्चन है, किस अंग्रेज गवर्नर की सहायता से सुदर्शन शाह ने गढ़वाल को स्वतंत्र करवाया था? तो देखिए, अंग्रेज गवर्नर लॉर्ड हेस्टिंग की सहायता से सुदर्शन शाह ने गढ़वाल को स्वतंत्र किया। लॉर्ड हेस्टिंग्स ने वर्ष 1814 ईस्वी में गोरखों के विरुद्ध सुदर्शन शाह की सहायता के लिए अंग्रेजी सेना भेजी थी। अगला क्वेश्चन है, लखवाड़ बाँध किस नदी पर निर्मित है? देखिए, लखवाड़ जो बाँध है आपका, ये किस नदी पर? यमुना नदी पर स्थित है। किस जनपद में स्थित है पूछ लिया जाए तो आपको देहरादून जनपद याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, कालागढ़ बाँध किस नदी पर निर्मित है? तो कालागढ़ बाँध है आपके रामगंगा नदी पर, किस जनपद में? पौड़ी गढ़वाल में। अगला क्वेश्चन है, जाड़ गंगा का उद्गम होता है। जाड़ गंगा जो नदी है इसका उद्गम होता है किस दर्रे से? थांगला दर्रे से। अगला क्वेश्चन है, अप्सरा ताल किस जनपद में स्थित है? तो अप्सरा ताल स्थित है आपके कहाँ पर? टिहरी गढ़वाल में। अगला क्वेश्चन देखिए, मणिभद्र ताल किस जनपद में स्थित है? मणिभद्र ताल स्थित है चमोली जनपद में। इसके अलावा देखिए, चमोली जिले में है बैनी ताल, विरही ताल, लिंगा ताल, विष्णु ताल, सुखा ताल, काकभूषणी ताल, गोहना ताल, नरसिंहा ताल आदि। ये सभी जो ताल है ये आपके चमोली में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, द्रोणगिरी पर्वत किस जनपद में स्थित है? तो द्रोणगिरी जो पर्वत है ये आपके किस जनपद में? चमोली जनपद में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, कौसानी किन नदियों के मध्य स्थित है? तो कौसानी जो है ये किन नदियों के मध्य स्थित है? कोसी व गरुड़, कोसी व गरुड़ नदियों के संगम पर स्थित है आपका कौसानी। ये ध्यान रखेंगे, गोमती नहीं, तो करेक्ट कर लीजिएगा, कोसी और गरुड़, गरुड़, कोसी और गरुड़ दो नदियों के संगम के मध्य स्थित है कौसानी, और कौसानी को भारत का स्विट्जरलैंड भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, टिहरी घंटाघर की स्थापना किसने व कब की थी? देखिए, कीर्ति शाह के द्वारा टिहरी घंटाघर की स्थापना की गई थी 20 जून अठारह सौ सत्तानवे को इसकी स्थापना की गई। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड के किस हिमनद को नमकीन झरना भी कहा जाता है? तो देखिए, नमकीन झरना कहा जाता है नामिक हिमनद को या नामिक ग्लेशियर को, जो कि किस जनपद में? पिथौरागढ़ जनपद में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में भारत का सबसे लंबा डोबरा चांठी पुल किस नदी पर निर्मित है? तो देखिए, भारत का सबसे लंबा पुल है डोबरा चांठी पुल, जो कि किस नदी पर? भागीरथी नदी पर स्थित है और 440 मीटर लंबा ये पुल है और किस जनपद में? टिहरी गढ़वाल जनपद में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, केदार शब्द का अर्थ क्या है? देखिए, केदार शब्द जो होता है इसका अर्थ होता है दलदली भूमि। अगला क्वेश्चन है, लाखवाड़ बांध किस नदी पर निर्मित किया गया है? तो अभी बताया मैंने, यमुना नदी पर देहरादून जनपद में स्थित है आपका लाखवाड़ बांध और कालागढ़ बांध स्थित है रामगंगा नदी पर। अगला क्वेश्चन देखें, पन्ना बिसाऊ, पतना बिसाऊ क्या है? तो देखिए, पतना बिसाऊ आपसे पूछ लिया जाए, इस तरीके के छोटे छोटे क्वेश्चन भी आयोग के द्वारा पूछ लिए जाते हैं। तो पतना बिसाऊ क्या है? तो ये एक प्रकार का कर है, ये आपको ध्यान में रखना है। और टिहरी रियासत के समय प्रजा पर राज्य की ओर से कर यानी टैक्स लगाया जाता है, लगाया जाता था, तो उसे क्या कहा जाता था? उसे पतना बिसाऊ कहा जाता था। अगला क्वेश्चन है, कत्यूरी शासनकाल में शासकों के प्रशासनिक भवन को क्या कहा जाता था? तो देखिए, कत्यूरी शासनकाल में शासकों के जो प्रशासनिक भवन होते थे उनको थर्प कहा जाता था, तो आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन है, कुमाऊं क्षेत्र में वनस्पति से निर्मित देव प्रतिमाएं क्या कहलाती है? तो कुमाऊं क्षेत्र में वनस्पति से निर्मित देव प्रतिमाएं जो होती हैं वो क्या कहलाती है? डिकर या डिकेर कहलाती हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, उत्तराखंड में देवी शक्तियों को जागृत करने हेतु महाकाव्यात्मक गाथागान जागर कहलाते हैं और इस प्रथा को कुमाऊं क्षेत्र में क्या कहा जाता है? तो देखिए, कुमाऊं क्षेत्र में जागर को क्या कहा जाता है? जागर ही कहा जाता है। कुमाऊं क्षेत्र में ये गलत दे दिया यहाँ पे भारत, जागर ही, इस प्रथा को जागर ही कहा जाता है जो देवी देवताओं के लिए होता है। अगला देखिए, एक हतिया नौला कहाँ पर स्थित है? तो एक हतिया नौला स्थित है आपके किस जनपद में? चंपावत जनपद में। अगला क्वेश्चन है, राजाजी राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में की गई और यह किन किन जनपदों में विस्तृत है? तो राजाजी राष्ट्रीय उद्यान की बात करें तो देहरादून, हरिद्वार, पौड़ी और पौड़ी गढ़वाल में ये विस्तृत है, जिसकी स्थापना की गई थी वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में। अगला क्वेश्चन है, केदारनाथ वन्य जीव विहार की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो केदारनाथ वन्य जीव विहार की स्थापना की गई थी वर्ष उन्नीस सौ ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, ब्रिटिश पर्वतारोही एरिक शिप्टन तथा बिल टिलमैन ने किस वर्ष नंदा देवी शिखर पर सफल आरोहण किया था? तो ये ब्रिटिश पर्वतारोही थे एरिक शिप्टन और बिल टिलमैन, जिन्होंने नंदा देवी शिखर का सफल आरोहण किया था वर्ष 1936 में। अगला क्वेश्चन है, केदारनाथ वन्य जीव विहार मुख्यतः किसके लिए प्रसिद्ध है? केदारनाथ वन्यजीव विहार मुख्यतः प्रसिद्ध है कस्तूरी मृगों के लिए। अगला क्वेश्चन है, जिला लीलाधर जगूड़ी को किस वर्ष साप्ताहिक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो देखिए, लीलाधर जगूड़ी को साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था वर्ष उन्नीस सौ सतानवे में। अगला क्वेश्चन है, परिमार्जन नेगी को वर्ष 2010 में अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया, वह किस खेल से संबंधित हैं? तो देखिए, परिमार्जन नेगी ये शतरंज से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, खलंगा मेला कहाँ पर आयोजित किया जाता है? खलंगा मेला आपके देहरादून जनपद के नालापानी नामक स्थान पर आयोजित किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, कुमाऊं रेजिमेंट में प्रथम परमवीर चक्र प्राप्त करता है। तो देखिए, कुमाऊं रेजिमेंट में प्रथम परमवीर चक्र प्राप्त करता है मेजर सोमनाथ शर्मा। अगला क्वेश्चन है, गोविंद घाट किन नदियों के संगम पर स्थित है? गोविंद घाट स्थित है अलकनंदा एवं लक्ष्मण गंगा नदी के संगम पर। अगला क्वेश्चन है, तूरी और रणसिंहा किस प्रकार के वाद्य यंत्र हैं? तो देखिए, तूरी और रणसिंहा ये किस प्रकार के, ये हैं सुशिर वाद्य यंत्र। अगला क्वेश्चन है, यर क्या है? तो देखिए, इस तरीके से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं आयोग के द्वारा। तो यर आपको बताना है। तो देखिए, यर जो है ये भोटिया जनजाति में सगाई की रस्म में चांदी का रुपया होता है, ये ध्यान रखेंगे। भोटिया जनजाति में सगाई की रस्म में चांदी का रुपया, इसको क्या कहा जाता है? इसको यर कहा जाता है। अगला देखें, राजकीय औद्योगिक एवं सांस्कृतिक विकास गौचर मेला आयोजित किया जाता है। तो देखिए, गौचर मेला ये चमोली में आयोजित किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, बंड मेले का आयोजन कहाँ पर किया जाता है? तो देखिए, बंड मेला आयोजित किया जाता है कहाँ पर? चमोली के गोपेश्वर में। अगला क्वेश्चन है, बैकुंठ चतुर्दशी का मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? बैकुंठ चतुर्दशी मेला लगता है पौड़ी गढ़वाल जनपद में, पौड़ी गढ़वाल के श्रीनगर में इसका आयोजन होता है। अगला क्वेश्चन है, पाटली दून कहाँ पर स्थित है? तो देखिए, पाटली दून है कॉर्बेट नेशनल पार्क के अंदर, जो कि नैनीताल जनपद में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में एकमात्र ब्रह्मा का मंदिर किस स्थान पर स्थित है? उत्तराखंड में एकमात्र ब्रह्मा का मंदिर किस स्थान पर स्थित है? तो देखिए, अल्मोड़ा के सोमेश्वर में एकमात्र ब्रह्मा का मंदिर स्थित है। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड के किस शहर को चित्रशिला घाट भी कहते हैं? चित्रशिला घाट भी कहा जाता है किसको? रानी बाग को। अगला क्वेश्चन है, हरितालिका तीज महोत्सव किन के द्वारा मनाया जाता है? तो किसके द्वारा ये मनाया जाता है? गोरखा समाज के द्वारा। अगला देखें, बरनाताल कहाँ पर स्थित है? बरनाताल की बात करें तो ये स्थित है आपके उत्तरकाशी में। अगला देखें, वशी नारायण मंदिर कहाँ स्थित है? वशी नारायण मंदिर स्थित है गोपेश्वर में। अगला क्वेश्चन है, किस वर्ष भारत और नेपाल के बीच शारदा नहर से संबंधित संधि हुई थी? तो देखिए भारत और नेपाल के बीच ये संधि हुई थी, शारदा नहर से संबंधित संधि, जो कि वर्ष 1919 में हुई। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड की प्रथम फ़िल्म जगवाल के निर्माता कौन है? देखिए, उत्तराखंड राज्य की प्रथम फ़िल्म है जगवाल फ़िल्म, जिसके निर्माता है पारेश्वर गौड़। अगला क्वेश्चन है, अमर शहीद श्रीदेव सुमन पर किस वर्ष गढ़वाली फ़िल्म बनी थी? तो देखिए, श्रीदेव सुमन पर एक गढ़वाली फ़िल्म बनी थी वर्ष 2007 में। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड का दूसरा फ़ूड पार्क कहाँ स्थित है? उत्तराखंड राज्य का दूसरा जो फ़ूड पार्क है, ये है आपके काशीपुर में। पहला पूछ लिया जाए तो पहला है हरिद्वार में। अगला क्वेश्चन है, चंपावत का प्राचीन नाम क्या है? तो कुमो चंपावत का प्राचीन नाम है। अगला क्वेश्चन देखें, लोहाघाट में स्वामी विवेकानंद ने किस वर्ष रामकृष्ण शांति मठ की स्थापना की? देखिए, लोहाघाट में स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण शांति मठ की स्थापना की थी वर्ष 1901 में। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड का दूसरा सबसे बड़ा हिमनद कौन सा है? तो ये है पिंडारी हिमनद। सबसे बड़ा हिमनद पूछ लिया जाए तो गंगोत्री याद रखें। अगला क्वेश्चन है, लोकपाल जिसे हेमकुंड के नाम से भी जाना जाता है, तो लोकपाल तीर्थ झील जो है ये किस नदी का उद्गम होता है यहाँ से, ये बताना है। तो देखिए, लोकपाल झील से होता है लक्ष्मण गंगा नदी का उद्गम। अगला क्वेश्चन है, किस ताल के किनारे रुद्रप्रयाग में प्रतिवर्ष मेला लगता है? तो ये ताल है आपका कौन सा? बदानी ताल। अगला क्वेश्चन देखें, वर्ष 1815 ईस्वी में हुई संधि के तहत गोरखा शासकों ने कुमाऊं की सत्ता अंग्रेजों को सौंप दी थी। यह संधि किस किस के बीच हुई थी? तो देखिए 1815 ईस्वी में एक संधि हुई जिसके तहत गोरखा शासकों ने कुमाऊं की सत्ता को अंग्रेजों को सौंप दी थी और यह संधि कर्नल गार्डन और बम शाह के बीच हुई थी। तो ये ध्यान रखेंगे, अंग्रेजों और गोरखा शासकों के मध्य ये संधि हुई थी 1815 की संधि, जो कि कर्नल गार्डन और बम शाह के बीच हुई थी। तो ये पॉइंट ध्यान रखें। तो ओके गाइज, आज के इस सेशन में इतना ही। आई होप आप सभी को आज का ये सेशन पसंद आया होगा। अगर आप सभी को आज का ये सेशन पसंद आता है तो इस सेशन को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए मिलते हैं एक नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।